हेलो फ्रेंड्स, अगर आप भी इंग्लिश अच्छे से बोलना चाहते हो और अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करना चाहते हो तो इस वीडियो का एंड तक ज़रूर देखना, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। सो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की वीडियो और देखते हैं आज का अपना पहला सेंटेंस। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये बोल रहा है कि मुझे यकीन नहीं हुआ जब तुमने मुझे कॉल की। इस इंग्लिश में बोलेंगे when you called me I couldn't believe it. When you called me I couldn't believe it, यानी मुझे यकीन नहीं हो जब तुमने मुझे कॉल की। When you called me I couldn't believe it. मैं अपना काम करने में व्यस्त था जब मेरा फ़ोन बजा। इस इंग्लिश में बोलेंगे I was busy doing my job when my phone rang. I was busy doing my job when my phone rang, यानी मैं अपना काम करने में व्यस्त था जब मेरा फ़ोन बजा। I was busy doing my job when my phone rang. मैं देखकर वाकई हैरान था। I was really surprised to see that. I was really surprised to see that, यानी मैं ये देखकर वाकई हैरान था। I was really surprised to see that. अगर तुमने मुझे कॉल ना की होती तो मैं यहाँ नहीं आता। तो यहाँ ये आ चुका है, इससे कह रहा है कि अगर तुमने मुझे कॉल ना की होती तो मैं यहाँ नहीं आता। तो इस सेंटेंस को हम थर्ड कंडीशनल में बनाएंगे, I wouldn't have come here. तो वुड हैव का यूज हुआ है, मतलब क्या थर्ड कंडीशनल है। I wouldn't have come here if you hadn't called me. तो थर्ड कंडीशनल में इफ वाले पार्ट में हम हैड का यूज करते हैं, यानी पास्ट परफेक्ट का। जैसे कि यहाँ पर हुआ है I wouldn't have come here if you hadn't called me, यानी अगर तुमने मुझे कॉल ना की होती तो मैं यहाँ नहीं आता। I wouldn't have come here if you hadn't called me. क्या तुम्हें पता है मैंने तुम्हें यहाँ क्यों बुलाया है? बोल रही है कि do you know why I have called you here. Do you know why I have called you here. क्या तुम्हें पता है मैंने तुम्हें यहाँ क्यों बुलाया है? Do you know why I have called you here. अगर नहीं पता तो जल्दी पता चल जाएगा। बोल रही है कि if you don't you will find out soon. If you don't you will find out soon. कह रही है कि अगर नहीं पता तो जल्दी पता चल जाएगा। If you don't know you will find out soon. क्या ये सच है? क्या तुम वाकई यूएफओ प्रोजेक्ट के इंचार्ज हो? तो एक यूएफओ प्रोजेक्ट है, उसका ये इंचार्ज है, तो इससे पूछ रही है कि इज इट ट्रू, क्या ये सच है? Are you really in charge of UFO project. Are you really in charge of UFO project. क्या ये सच है? क्या तुम वाकई यूएफओ प्रोजेक्ट के इंचार्ज हो? कह रही है कि मुझे एक किताब लिखनी है। I have a book to write. I have a book to write, यानी मुझे एक किताब लिखनी है। I have a book to write. इसीलिए मैं इस प्रोजेक्ट के बारे में सब कुछ जानना चाहती हूँ। That's why I want to know everything about this project.
That's why I want to know everything about this project. कह रही है कि इसीलिए, इसीलिए के लिए हमने यहाँ यूज़ किया है दैट्स वाई, इसीलिए I want to know everything about this project. मैं इस प्रोजेक्ट के बारे में सब कुछ जानना चाहती हूँ। सिर्फ तुम ही मेरी मदद कर सकते हो। You are the only one who could help me. You are the only one who could help me, यानी सिर्फ तुम ही मेरी मदद कर सकते हो। You are the only one who could help me. क्योंकि तुमसे ज़्यादा इस बारे में अब कोई नहीं जानता। इसे इंग्लिश में बोलेंगे because no one knows more about that than you. Because no one knows more about that than you, क्योंकि तुमसे ज़्यादा इस बारे में अब कोई नहीं जानता। Because no one knows more about that than you. यहाँ अब आपकी ज़रूरत नहीं है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये किसी से कह रहा है कि यहाँ अब आपकी ज़रूरत नहीं है, तो इसके लिए हम नो लॉन्गर का यूज़ कर सकते हैं। You are no longer needed here. You are no longer needed here, यानी अब आपकी यहाँ ज़रूरत नहीं है। You are no longer needed here. मैं चाहता हूँ कि तुम अब चले जाओ। I want you to leave now. I want you to leave now, यानी मैं चाहता हूँ कि तुम अब चले जाओ। I want you to leave now. तुम्हारा काम यहाँ हो गया। Your work here is done. Your work here is done, यानी तुम्हारा काम यहाँ हो गया। Your work here is done. मेरी पत्नी किसी भी वक्त यहाँ होगी, किसी भी वक्त यहाँ होगी, इसके लिए यूज़ करेंगे एनी मिनट। मेरी पत्नी किसी भी वक्त यहाँ होगी, इसका कहने का मतलब है किसी भी वक्त मेरी पत्नी आ सकती है यहाँ। My wife will be here any minute. My wife will be here any minute, यानी मेरी पत्नी किसी भी वक्त यहाँ होगी। My wife will be here any minute. मैं चाहता हूँ उसके आने से पहले तुम चले जाओ। I want you to leave before she comes. I want you to leave before she comes, यानी मैं चाहता हूँ कि उसके आने से पहले तुम चले जाओ। I want you to leave before she comes. क्या मैंने तुमसे उससे बात करने को मना नहीं किया था? इसने एक लड़के को किसी लड़की से बात करने के लिए मना किया था, लेकिन उस लड़के ने फिर भी उससे बात की, उससे मिलने चला गया। तो यहाँ पर इससे कह रही है कि क्या मैंने तुमसे उससे बात करने को मना नहीं किया था? इस इंग्लिश में बोलेंगे didn't I tell you not to talk to her. Didn't I tell you not to talk to her. क्या मैंने तुमसे उससे बात करने के लिए मना नहीं किया था? Didn't I tell you not to talk to her. मेरे मना करने के बावजूद भी तुम उससे मिलने गए। Despite my refusal you went to meet her. Despite my refusal you went to meet her, यानी मेरे मना करने के बावजूद भी तुम उससे मिलने गए। Despite my refusal you went to meet her. अगर तुमने एक बार फिर से ऐसा किया तो मैं तुमसे कभी बात नहीं करूंगी। कह रही है कि if you do this one more time I will never talk to you. If you do this one more time I will never talk to you, यानी अगर तुमने फिर से एक बार ऐसा किया तो मैं तुमसे कभी बात नहीं करूंगी। If you do this one more time I will never talk to you.
जब मैं अपनी डेस्क साफ कर रहा था तब मुझे ये पुरानी पिक्चर मिली। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये अपनी डेस्क को साफ कर रहा था, तो अचानक से एक पिक्चर मिली जो पुरानी है। तो जब भी कोई चीज़ हमें अचानक से मिल जाती है तो हम फ्रेजल वर्ब का यूज़ करते हैं कम अक्रॉस। तो इसकी इंग्लिश होगी while I was cleaning out my desk I came across this old picture. While I was cleaning out my desk I came across this old picture, यानी जब मैं अपनी डेस्क साफ कर रहा था तब मुझे ये पुरानी पिक्चर मिली। While I was cleaning out my desk I came across this old picture. नहीं नहीं, मेरा वो मतलब नहीं था। तो इसकी, इसने कोई बात की, सामने वाले ने इसकी बात को गलत समझ लिया, तो कह रही है कि no no that's not what I meant, no no that's not what I meant, नहीं नहीं मेरा वो मतलब नहीं था, no no that's not what I meant. आपने मेरे लिए जो किया मैं उसे कभी नहीं भूलूंगा। इस इंग्लिश में बोलेंगे I will never forget for what you did for me. I will never forget what you did for me, यानी आपने मेरे लिए जो किया मैं कभी नहीं भूलूंगा। I will never forget what you did for me. तुम बेकार में कोशिश कर रहे हो, you are trying in vain, you are trying in vain, यानी तुम बेकार में कोशिश कर रहे हो, you are trying in vain. ये तो बहुत ही दिलचस्प केस लगता है। कोई केस है उसको देख के कह रहा है कि it seems to be a very interesting case, it seems to be a very interesting case, यानी ये तो बहुत ही दिलचस्प केस लगता है, लगता है इसलिए यहाँ यूज हुआ है it seems का। It seems to be a very interesting case. मैं उससे सही समय आने पर मिलूंगी। इसे इंग्लिश में बोलेंगे I will meet him when the time is right, I will meet him when the time is right, यानी मैं उससे सही समय आने पर मिलूंगी। ऐसे समय में आप इतने शांत कैसे हो सकते हो? इसे इंग्लिश में बोलेंगे how can you be so calm at a time like this, how can you be so calm at a time like this, यानी ऐसे समय में आप इतने शांत कैसे हो सकते हो। How can you be so calm at a time like this. क्या वो अकेला था या उसके साथ कोई और था? तो किसी से पूछ रहा है क्या तुमने उस बंदे को देखा, उसने कहा हाँ मैंने देखा। तो उससे पूछ रहा है कि वॉज ही अलोन और was there someone else with him, was he alone और was there someone else with him, क्या वो अकेला था या उसके साथ कोई और था। वॉज ही अलोन और was there someone else with him. लेकिन मुझे अभी भी उम्मीद है कि but I still have hope that, but I still have hope that, लेकिन मुझे अभी भी उम्मीद है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। Everything will be all right, everything will be all right. यहाँ पर ये कह रहा है कि I still have hope that everything will be all right, मुझे अभी उम्मीद है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको ये वीडियो कैसी लगी, और हर वीडियो की तरह इसमें भी हमने लास्ट के जो पाँच से छः सेंटेंसेस थे वो अपनी पुरानी वीडियो से लिए हैं, ताकि आप पुराने ना भूलो, जो हमने पहले पढ़ाए हो वे उनकी practice होती रहे।